ओम स्री गनिस आनम दोस्तो एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ मई मंगनवार के राशी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपकी वित्य इस्थिति में काफी सुदार आ जाएगा अचानक से धन प्राप्ति के आफसर आपके जीवन में आएंगे जो आपके भविश्य में आपके लिए एक बहतर आर्थिक जीवन का मार्ग प्रस्तुत करेंगे शिक्षा के लिए बहतरी समय रहेगा और आज आप अच्छी उपलब्दियों को प्राप्त करेंगे दोस्तो आप में आज उड़जा का इस तरसामान रहेगा दूसरों के साथ अच्छे वेवार से आप दिमाग से काम लेंगे साथ काम करने वाले लोग आपके लिए मददगार हो सकते हैं किसी योजना के बारे में आप विचार कर सकते हैं थोड़ा धहरे से काम लेना होगा और टकराव की इस्तितियों से आज आज आप बच कर चलें आप शांत लहजे में बात करेंगे तो लोग आपकी काफी तारीफ करेंगे दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिति आज काफी बहतर रहने वाली है और आप समय पढ़ने पर अपने कुछ मित्रों और रिष्टेदारों की आर्थिक सायता करेंगे नोकरी पेसा वाले लोगों को अधिक लाब मिलेगा उन्हें मन चाई नोकरी प्राप्त होने से अच्छे धनलाब के सुरोत जुड़ेंगे इस समय में जो कुछ कार्य हो रहा है उसे सफल बनाने का प्रियास बहतर हो सकता है कुछ बिगड़े हुए कारों में सुधार होने की संभाव ना है विपरीत परिस्तितियों में कुछ धनलाब के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं आपके मन में जल्द से पैसा कमाने की तीरव इच्छा पैदा होगी यह अच्छा वक्त है जो आपके लिए काम्याबी और खुसहाली लाएगा अपने उद्देस्यों की और सांती से बढ़ते रहें और सफलता आपको मिल सकती है अगर हालत का आपने धहरे से सामना करा तो आपको अच्छे प्रणाम प्राप्त हो सकते हैं कामकाजिके नजरिये से आज का दिन वाके में आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगडिव हो सकता है दोस्तो आपको अपने भाई बेनों का आज पूरा शेयुग प्राप्त होगा और समाज में भी आपका और आपके परिवार का मान सम्मान बढ़ेगा आपको परिवार की जरुतों को ध्यान में रखकर कार्य करना होगा जो कई बार आपके नियंतर से बाहर होगी और इसके लिए आप परिशान भी होंगे दोस्तो साथ साथ कोई खास सौदा या बड़ा फैसला लेने से बचे कोई फैसला नहीं लेने और नतीजा नहीं मिल पाने में आप परिशान हो सकते हैं दिनवर कहीं न कहीं से रुकावट की इस्तिती रहेगी जो समया कर किसी को भी कोई बिना मांगी सला ना दें कठिन परिश्रम से सभी कारे आपके पूरे होंगे लेकिन अनावशक खर्च बढ़ने से आर्थिक इस्तिती प्रतिकूल हो सकती है लेने देन में साथधानी बढ़ते हैं परिवार का माहौल अच्छा लहेगा लेकिन दोस्तों से अनबन हो सकती है समवेदन सील मामलों में समल कर चलने की आपको आज आवशक रकता है संसादनों पर खर्च होने से मांसिक असांती तथा तनाव पूर इस्तिती हो सकती है आत्म विश्वास के आभाव में कियेगे कारों में रुकावट तथा बादा उत्पन हो सकती है वेवसाइक दरश्टी से समय आपके लिए सामान रहने बाला है कोई नेक कार योजना को विस्तार देना परिसानियों का कारण हो सकता है कोई तनाव और मतबेद आपको चिड़ चिड़ा और बेचेन बना सकते हैं आप अपने परिचितों पर अपने फैसले थोपने की कोशिस करेंगे तो आप अपने हितों को ही नुकसान पहुचाएंगे सुनी अंसुनी बातों पर आखें मूंद कर यकीन ना करें और उनकी सच्चाई को भली बाती परखें वानी पर नियंतर रखना होगा अन्यता कले होने की संभावना भी रहेगी साफधान रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो किसी तरह की यात्रा या किसी तरह की सौपिंग इत्यादी को लेकर कहा सुनी हो सकती है ऐसे में आपको मदुर संबंद बनाए रखने का प्रियास करना आवश्चक है आपके प्रियास से इस्तिया अनुकूल हो सकती है आप अपने रिष्टे को नई रचनात मक्ता देंगे और उसको मजबूत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के प्रती अत्यादिक आकरशन भी महसूस करेंगे लेकिन ध्यान रखें मर्यादित आचनरं करना ही सर्वथा उचित होगा साथ साथ दोस्तो आपको अपने प्रेतम को यह भी महसूस कराना होगा कि वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी महत्व रखता है और आपका प्रेतम ही आपके लिए सब कुछ है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुत अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दो के चलते मेहनत आपको अधिक करनी पड़ी और पूरा दिन भागदोर में बीतेगा कामकाज के सिलसिले में आज आपको कोई छोटी आत्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आगे चलकर आपके लिए काफी लाबदाएक सिद्ध होंगी साथी साथ आज आपको धन प्राप्ति के भी अनेक वावसरों की प्राप्ति होगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों साथी साथ मेडिकल से जोड़े छात्रों के लिए दिन आज आपके लिए बहुती अच्छा रहने वाला है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी दिन आज का काफी मिला जुला रहने वाला है साथ साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जिनका दोस्तों वैवसाय के द्रश्टी से आज की स्तिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छ होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आज आपका स्वास्त आपका भरपूर साथ देगा आज आपके स्वास्त के सितारे आपका भरपूर साथ देंगे आज आप अपने आपको उर्जावान और बिल्कुल तनावमग तो महसूस करेंगे जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेग साथे साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद लाल चंदन लाल गुलाब के फूल तथा रोली को लाल कपड़े में बांद कर भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाकर भगवान बजरंग कश्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशने चल रही हैं समस्त परेशने कांत करेंगे और आपको ऐसा करने से विसेश लाभ प्राप्त होगा दोस्तो भगवान बजरंग बली का अश्रवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै ब बजरंग बली अब अश्र लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद